जनपर संबल के चंदोसी में जनसंख्या समाधान फाउंडेशन के रास्टी अध्यक्ष ने कहा कि अधि जनसंख्या नियंतरन कानून नहीं बनाया गया तो देश में ग्रे यूद जैसी इस्तिती बन जाएगी जनसंख्या देश के लिए ही नहीं बलकि विश्व भर के लिए बहुत बड़ी समस्या है इसे उकले कर भारत में जनसंख्या समाधान फाउंडेशन रास्टी अध्यक्ष अनिल चोधरी के नेतित में जनसंख्या नियंतरन कानून की मांग कर रहा है आज जन पर संबल के चंद आए गया तो देश में बड़ती जनसंख्या के कारण यूद जैसे हलात पैदा हो जाएंगे जब हम यह कहते हैं कि देश में जाती धर्म छेत्र भासा से उपर उठते हुए जनसंख्या नियंतरन कानून बने और वह सभी नागरिकों पर समान रूप से लगू हो तो इसमें कोई विशेस वर्ग नहीं चूटता विशेस छेत नहीं चूटता विशेस भासा ही नहीं चूटता कोई नहीं चूटने वाला है इस कानून में जो भारत देश का नागरिक है जो भारत का अधार कार्ट होल्ड करता है उसके उपर यह कानून लागू होगा और जो नहीं करत यह हो यह स्निव लेला बाद ए जहां तक विशेश plane की बात कानून बने हैं उनका विरोध हुआ है हम अगर विरोध गलत थाब कि सरकारों उने कुष विरोध की परवाह नहीं प्रभाशाँ की है जहां विरोध हुए है और स्वभाविक हैं वहां बातचीत भी हो रही है कुछ विशय ऐसे होते हैं जो विरोध या लोगों के रोकने टोकने से उनका प्रभाव नहीं पड़ता जनसंख्या विशय इतना गंधीर है इसमें विरोध जैसा कुछ है नहीं और योजना हमारी यह है कि भारत वर्स के सभी जिलों से सभी गाउं से जब लोग खड़े हो जाएंगे तो इसका विरोध करने वाले लोग देश से पैर धवा कर भागने वाले यह हैं यह है जनसंख्या नियंत्रण कानून बने कल ही लागो हो जाए हम तो यह चाहते हैं हमारा प्रियास भी यह है जल्द से जल्द बने यह सरकार को देखना है औ यह सवाल मेरा और है भी उत्रा खनू पीछे पंचाय चुनाव में तो उसमें यह कानून लागो किया गयाता हूं पर यह जिनके दो से अधिक बच्चे है उन्हें चुनाव से बंचे किया जाएगा अब चुंकि यहां पर यूपी में भी पंचाय चुनाव होने जा रहे है किया ऐसा कुछ होने जा रहे है यूपी में भी होना चाहिए आपके साथ यह सब सांकेतिक यह कॉस्मेटिक रेमेडी है यह एंसर का इलाज नहीं है यह तो कोई फोड़ा निकलाया और उस पर उपर से कोई मरहम लगा दें उस पर फेरें डवली लगा दें उससे लाब नही कि देश भर में कि जितनी पंचायते हैं जितनी ग्राम प्रण एक गाओं में आठ दस बार है लोग चुनाव लड़ने से रोकने वाला विशय ही नहीं है चुनाव में वोट मैं कर सके ऐसा देश के डीड़ सो करोड़ लोगों पर यह कानून लागो होना चाहिए यह हमारी वोटिंग नहीं होने के बोटिंग राएक सणमाज आएक अचिए अचिए नहीं कोई पणिश्मेंट या इस तरके यह अचिए ना उसके आए पाटी आज़ा जाए आ जातेए तके आएक हमारी जाए और यह अगे अग देश में हैं फत्वे आएं नेता विरोध के नाम पे विरोध करें मैं तो यह कहूंगा कि जो लोग चाहे वो ओवेसी हो कोई कम अकल हो कोई सफीक हो अभी असंद के कोई सांसत थे उन्होंने भी इस विशय पे जब सरसंग चालाग जी ने पिछले वर्स इस विशय पे मुरा सब लोग अपने लोगों को बेवकू बनाना चाहते हैं उनकी वोट हासिल करना चाहते हैं जबकि वो उन्हें गरीवी में ढखेले रहना चाहते हैं वो चाहते हैं यह जाहिल बने रहें गवार बने रहें दस-दस बारे-बारे बच्चे पैदा करें ताकि वो उनके पीछे कि अंध्य के चलते रहें जिन्दगी बर पंक्चर लगाएं वो उसके लिए नरक की जिन्दगी में रहें इसलिए वो उनके हिताशी नहीं हैं हम सब लोग भारत की जो आज सत्ता है हम से आग्रह करेंगे सम्होते ऐसा कर भी रहें हो वो सभी लोगों को